हमारे YouTube channel knowledge Fatafat में मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो गाइज ए के टू छात्रों के इवेंट सेमेस्टर एग्जाम को लेकर बड़ी अपडेट आ रही है। जी हाँ गाइज, सभी छात्रों का इवेंट सेमेस्टर का एग्जाम फॉर्म फाइनली आ चुका है और आप लोग अपना इवेंट सेमेस्टर का एग्जाम फॉर्म कितने तारीख से कितने तारीख के बीच में भर सकते हो, सब कुछ आपको वीडियो में बताया जाएगा। साथ ही इतने तारीख से first year, second year, third year और फाइनल ईयर वालों का एग्जाम शुरू हो जाएगा। ये छात्र नहीं भर पाएंगे एग्जाम फॉर्म। कौन-कौन से ऐसे छात्र होंगे जो अपना एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाएंगे, साथ ही एग्जाम भी नहीं दे पाएंगे, इसके बारे में बात करेंगे। और जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है कि sir third year fourth year का एग्जाम की जो डेट है वो एक्सटेंड होगी, मीन्स बढ़ेगी आगे या नहीं बढ़ेगी, इसके बारे में बात करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आज ही की डेट में अभी अभी दिनांक 2 मई 2022 की डेट में ए के टू की तरफ से नया सर्कुलर जारी किया गया और जिसमें आप लोगों के एग्जाम फॉर्म के बारे में डिटेल में बताया गया है। लिखा गया है विषय 2021-22 के सम सेमेस्टर मीन्स इवेंट सेमेस्टर के परीक्षा फॉर्म भरे जाने के संबंध में। अब देखो यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे कि जो आपके एग्जाम की डेट है वो एक्सटेंड होगी या नहीं होगी और कौन-कौन से ऐसे छात्र होंगे जो एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाएंगे। उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत कराना है कि शैक्षिक सत्र 2021-22 के सम सेमेस्टर मीन्स इवेंट सेमेस्टर के स्नातक एवं परास्नातक के रेगुलर तथा कैरी ओवर की परीक्षाओं के परीक्षा फॉर्म ई आर पी के माध्यम से 4/5/2022 से दिनांक 14/5/2022 के मध्य भरे जाएंगे। मतलब 4 मई से ले-, लेकर 14 मई के बीच में आपके एग्जाम फॉर्म भरे जाएंगे। मीन्स कल के बाद परसों से आपके एग्जाम फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। 4 मई से 14 मई के बीच में आपका एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा। यह भी अवगत कराना है कि यदि आपकी संस्थान में यह भी अवगत कराना है कि यदि आपकी संस्थान में अध्ययनरत छात्र छात्राओं की समुचित उपस्थिति ए एम एस पर अपलोड नहीं की गई है तो छात्र छात्राएं परीक्षा फॉर्म भरने से वंचित रहेंगे। मतलब आप लोगों की जो अटेंडेंस होती है वो आपके कॉलेज द्वारा ए एम एस पर अपलोड किया जाता है। अगर आपकी अटेंडेंस ए एम एस पर अपलोड नहीं होगी तो आप लोग एग्जाम फॉर्म भरने जाओगे तो वहाँ पर एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाओगे। तो आप लोग अपने कॉलेज में कंफर्म कर लीजिए कि सर हमारी अटेंडेंस ए एम एस पर अपलोड है या नहीं है। अतः आपसे अनुरोध है कि आपके संस्थान में अध्ययनरत स्नातक एवं परास्नातक छात्र छात्राओं के उपरोक्त विषय के संबंध में सूचित करते हुए संस्थान में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के द्वारा समयानुसार परीक्षा फॉर्म भरवाना सुनिश्चित करें। मीन्स जो आपका एग्जाम फॉर्म भरा जाएगा 4 से लेकर 14 मई के बीच में भरा जाएगा। साथ ही जिन छात्रों की अटेंडेंस ए एम एस पर अपलोड नहीं होगी वे छात्र एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाएंगे। अगर एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाएंगे तो जाहिर सी बात है एग्जाम नहीं दे पाएंगे। और बात करें first year, second year, third year, fourth year के एग्जाम के बारे में तो आपको डेट तो पता चल ही गया होगा कि थर्ड ईयर फोर्थ ईयर का एग्जाम 25 मई से 10 जून के बीच में कंडक्ट कराया जाएगा और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का एग्जाम 10 जुलाई के बाद कंडक्ट कराया जाएगा। अब सबसे बड़ा सवाल आता है थर्ड ईयर फोर्थ ईयर वालों का कि सर 2 महीने भी क्लास नहीं चली, अभी हमारा सिलेबस दूसरी यूनिट, किसी किसी कॉलेज में दूसरी यूनिट स्टार्ट हुई है, किसी किसी कॉलेज में तीसरी यूनिट, और इतने जल्दी हम लोग सेमेस्टर का एग्जाम कैसे देंगे, क्या डेट बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो देख लो भाई, डेट बढ़ने के अभी एक परसेंट भी चांसेस नहीं। मैं आपको रियलिटी बता दूं, ए के टू एग्जाम आपका 25 मई से ही लेगा। 25 मई से 10 जून के बीच में डेट डिसाइड है, तो बहुत करेगा ए के टू आपका एग्जाम 28 से लेगा या 29 मई से लेगा, 2-3 दिन आगे पीछे उसी में करेगा, तो उससे कोई मतलब निकलेगा नहीं। अगर आप ये सोच रहे हो कि आपका एग्जाम जून में जाएगा, 10 जून के बाद होगा, डेट बढ़ेगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर ए के टू देख सकते हो साफ साफ फॉर्म भी जारी कर दिया एग्जाम फॉर्म। अगर डेट बढ़ना रहता तो एग्जाम फॉर्म अभी जारी नहीं करता। अब ए के टू की ज़बरदस्ती समझो या कुछ भी समझो, लेकिन मैं भी इसके खिलाफ हूँ भाई। पढ़ाई कुछ भी नहीं हुई है, 2 महीने भी ढंग से क्लासेज नहीं चली है, ना तो यूनिट पूरा हुआ है, 5 यूनिट हर सब्जेक्ट में 5 यूनिट होता है। बी फार्मा की स्पेशली बात करूं, उनमें सभी 2-2 यूनिट भी ढंग से कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पर सेमेस्टर एग्जाम सर पे आ चुका है और सब लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में कि एग्ज़ाम कैसे दिया जाएगा। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर करना, कॉलेज के ग्रुप में शेयर करना, ताकि सबको पता चल सके कि एग्जाम फॉर्म आ चुका है। और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।